अब मैं सब सवाल लिख लिए मैंने,
देखिए शहजाद, सवाल उठ रहे हैं कि ये बदले की कार्रवाई होती है। जब भी देखिए वहां से जो हमें जानकारी मिली है हमारे रिपोर्टर से कि
बहुत शुक्रिया।
मैं जवाब
कई महीनों से वो निशान लग रहे हैं, लेकिन वहां पर एकदम से राजस्व विभाग की टीम पहुंच जाती है उस घटना के कुछ दिन बाद, उसके बाद पैमाइश करने लगती है, तो उस वक्त क्यों याद आ जाता है कार्रवाई करने का बुलडोजर की?
हम्म चलिए मैं उसका सबका मैंने सब लिखा हुआ। देखिए अब मैंने जैसे वारिस भाई की एक एक बात को सुना है, उम्मीद है कि वो भी पूरी बात सुनेंगे।
हम्म।
अभी इन्होंने बोला कि मुस्लिम इलाका नहीं होता, हम नहीं मानते। इनकी पार्टी के नाम में सिर्फ मुस्लिमीन है, मतलब आयरनी ऑफ आयरनी, मतलब हिपोक्रेसी की सीमा होनी चाहिए, वो है ना हिपोक्रेसी की लिमिट। इत्तेहादुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बोल रहा है, मुस्लिम इलाका नहीं होता, पार्टी मुसलमानों की है। एनीवे ये विषय नहीं है, मैं वारिस भाई को ऐसे भी याह्या शिनवर चला गया है तो दुख का तो गम है ही उनको। चलिए मैं दूसरे विषय पे आता हूँ। सरफराज की बहन पे बड़ा भरोसा है आपको। ये ram gopal mishra की माँ की बात सुनी थी क्या? ये ram gopal mishra की पत्नी की बात थोड़ा एक कोट करके बताइए ना वारिस भाई। वो तो झूठे हैं क्योंकि हिंदू है और बाकी सबकी बात तो मानना है। तीसरी बात, बुलडोजर एक्शन पे क्या ब्लैंकेट बैन लगा है? Bulldozer action clear cut supreme court ने 2022 में भी अभी भी कहा है कि जो म्युनिसिपल अथॉरिटीज को कार्रवाई करनी है, मान लो आपकी प्रॉपर्टी अवैध है, सुन लो भाई अब वारिस भाई, अभी आपने बोला, अभी आपने बोला कि मैं तब बोलूंगा जब सब मेरी बात सुनेंगे, आपके लिए अलग कानून, मेरे लिए अलग कानून, आप क्योंकि सैयद अशरफ है, मैं पसमानदा हूं तो मेरी बात नहीं आएगी क्या?
अगर इलीगल अतिक्रमण है तो हाँ, इलीगल अतिक्रमण, ये इलीगल अतिक्रमण था, कल तक नहीं पता था आपको कि इलीगल है कि लीगल है, अचानक से अभी आपको पता चल गया, आप, आप क्रॉस कर देंगे।
नहीं पसमानदा की बात नहीं आएगी क्या? नहीं पसमानदा समाज की बात नहीं आएगी? नहीं ये सैयद, ये सैयद पठान हमको बोलने नहीं देंगे क्या?
नहीं नहीं, अरे आप <laughs> आप देखिए शहजाद पूनावाला, देख
ये पठान समाज हमको बोलने नहीं देगा क्या? पठान चुप नहीं, पठान नहीं, ये ठीक नहीं है गोनिका जी, क्योंकि मैं
वारिस जी, वारिस जी प्लीज,
अब शहजाद पूनावाला की सबसे बड़ी तकलीफ ये है,
पिछड़ी जाति से हूं, मैं मुसलमानों की पिछड़ी जाति से हूं, ये मुझे बोलने नहीं दे रहे, ये
वारिस प्लीज,
हाँ कोनिका जी भी
खान और
ये
मैं जरा
पठान मिलकर मुझे
सब नहीं, ये
बताता चाहता हूं शहजाद पूनावाला
बोलने नहीं दे रहे,
सब नहीं, ये सब नहीं।
को,
एक
वारिस
एक दस
जमादार को
जी प्लीज, वारिस जी
सेकंड, दस
बोलने नहीं दे रहे।
आपने अपने वक्त पे बोला, मैं
आपने अपने समय
सेकंड, हाँ दस सेकंड, दस सेकंड।
आपके पास आऊंगी वापस, प्लीज,
पर बोला, ये देखिए खान
देखिए शहजाद पूनावाला की
बीच बीच में नहीं सर
पठान,
क्या आदत है
प्लीज,
खान और पठान जमादार को
मालूम है कोनिका जी? मैं आज चाहता हूं कोनिका
एक
बोलने नहीं दे रहे। नहीं मेरी बारी है,
जी देश आज जाने। अरे दस सेकंड शहजाद भाई, आप ही की तारीफ कर रहा हूं,
वारिस जी बीच बीच में नहीं प्लीज, नहीं
नहीं मैं मेरी तारीफ मत कीजिए
अरे आपकी
बीच में नहीं
आप, नहीं
तारीफ में दो अल्फाज बोलना चाहता
प्लीज प्लीज, मैं आपसे
मत कीजिए, मुझे
हूं
रिक्वेस्ट कर रही
नहीं चाहिए आपकी
मैं
हूं, वरना ऑडियो
तारीफ,
तो शहजाद पूनावाला की तारीफ में दो
डाउन करना पड़ेगा।
मुझे तारीफ नहीं चाहिए आपकी, मैं पसमानदा हूं, मुझे आपकी
अल्फाज बोलना चाहता हूं गोनिका जी।
वारिस जी
तारीफ
शहजाद पूनावाला का
आपने वक्त
नहीं चाहिए,
प्रॉब्लम, अरे सुनिए, आपका प्रॉब्लम ये है,
मांगा, मैंने आपको दिया, अब ऐसे डिबेट नहीं हो पाएगा प्लीज सर।
आप मेरी प्रॉब्लम को डायग्नोज करना बंद कर दीजिए आप।
वारिस जी ये वन टू वन डिबेट नहीं है, ये वन टू वन डिबेट नहीं है, आप प्लीज अपने वक्त पे बोलेगा।
अरे मैं तारीफ भी नहीं करूं,
हाँ सुप्रीम कोर्ट बड़ा याद आ रहा है पठान साहब आपको, तीन तलाक का फैसला मान लो ना, फिर यूसीसी का मानो ना, फिर हाँ जहां सुप्रीम कोर्ट पसंद आए तब वहां पे सुप्रीम कोर्ट सिलेक्टिवली कोर्ट करना है, बाकी जगह सुप्रीम कोर्ट को जो है मतलब तीन तलाक दे देना है।
शहजाद बात पूरी कीजिए।
ऐसे थोड़ी चलता सुप्रीम कोर्ट और संविधान। और संविधान की बात है ना, तो मैं आपको पूछ रहा हूं संवैधानिक तरीके से जवाब दीजिए कि इस जो भी एनकाउंटर होता है या गोलीबारी भी होती है, सुप्रीम कोर्ट और संविधान के हिसाब से उसकी रिपोर्ट जुडिशियल मैजिस्ट्रेट बनाता है और एनएचआरसी बनाती है। आप कहां के जज बन गए फिर? और जज बन के फैसला भी सुना दिया कि फेक एनकाउंटर है और वो, वो दंगाई ठीक बोल रहे हैं। ये है इनके दोहरे मापदंड। और आखिरी बात मैं सिर्फ इतना बोलना चाहता हूं, देखिए मूल विषय ये है जिस पर विनोद बंसल जी ने खुलकर बोला और बोलना चाहिए, मुस्लिमों की कोई भी अगर कोई पवित्र यात्रा निकलती है, कोई भी हमारे फेस्टिवल की हिंदू इलाके से निकलती है, कभी आपने सुना है कि हिंदुओं के इलाके में पुलिस पैरवी करनी पड़ी ताकि कोई हिंदू उस पर पथराव ना कर दे?
अरे जवाब
कभी एक उदाहरण दिखा दो। पर हर बार ऐसे क्यों होता है कि हिंदुओं की रामनवमी यात्रा, हनुमान जयंती यात्रा, शोभा यात्रा, कोई यात्रा हो, पश्चिम बंगाल से त्रिपुरा से तमिलनाडु तक कहीं पर भी निकले तो ये मुसलमान कैसे प्रिएम्प्ट करता है कि यहां से यात्रा निकलेगी, डीजे म्यूजिक बजेगा तो मैं पत्थर फेंकूंगा?
जवाब जवाब।
ये हथियार पहले से कैसे आ जाते हैं?
ठीक है, हम्म,
और आप दंगाई भाईजान सब ताहिर हुसैन से लेकर कर्नाटका में गणेश विसर्जन पर पथराव हुआ तो एक्सीडेंट बोलने लग गए।
ठीक है, हम्म,
ये कहां से आ जाता है दंगाइयों का सुरक्षा कवच?
ठीक है शहजाद, ठीक है वारिस जी आप जवाब दीजिए।
ये है सवाल। बोलिए सर।
अच्छा सुनिए सुनिए, देखिए मैं अभी जवाब देना चाहूंगा शहजाद पूनावाला साहब का।
हाँ बोलिए, बोलिए, फरमाइए।
शहजाद पूनावाला साहब की सबसे बड़ी हिपोक्रेसी की बात क्या है पता है आपको? मैं दो तीन साल से मार्क कर रहा हूं। ये जब टीवी के चैनल पे आते हैं और इस तरह की बात होती है तो ये अपने आप को बता देते हैं मैं पासमानदा मुसलमान हूं, और सीधा जब बीजेपी के हेडक्वार्टर में जाते हैं तो ये अपने आप को डिक्लेयर कर देते हैं कि मैं सनातनी हिंदू। अब उनका डिक्लेरेशन करना जाहिर बात है कि उनको भी चाहिए राज्यसभा कभी ना कभी खुल जाएगा, किस्मत का ताला, मैं भी राज्यसभा एमपी बनूंगा नाम वाला, हो सकता है आप बनिए।
आपको कैसे चेक कराना है क्या कुछ कि हिंदू मुसलमान का कैसे चेक कराएंगे? बताइए, आप बताइए, मैं बता दूं। नहीं वारिस भाई आप बताइए, मेरा टेस्ट करवाना है तो आइए करवा दो।
बात नंबर दो, अभी आपने बोला कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला इलीगल अतिक्रमण,
<laughs> आपको अगर चाहिए सर्टिफिकेट टेस्ट चाहिए तो
अरे आप बनिए, मुझे खुशी है, आप, आपको
एक मिनट शहजाद प्लीज,
बताओ कहां करना है।
बनाए मोदी, मुझे खुशी है भाई, मुझे कोई
एक सेकंड, एक
हाँ अभी कलमा पढ़ दूं ऑन एयर?
ऑब्जेक्शन नहीं है, लेकिन ये इस पे लिखा है, आप सुनिए सुनिए, आप अभी सुनिए, हाँ नहीं, नहीं अभी सुनिए, अभी बात ये आपने बोला कि सुप्रीम कोर्ट ने ब्लैंकेट ऑर्डर नहीं दिया, सुप-, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, इलीगल अतिक्रमण है तो उसको तोड़िए।
नहीं नहीं कलमा पढ़ू क्या? आप औरंगजेब को मानते हैं, रजाकार को मानते हैं, मैं भगवान श्री राम को अपना आदर्श मानता हूं, ये अंतर है हम में। हम्म। हाँ
कल तक उनको नहीं पता था ये इलीगल अतिक्रमण है, अचानक से पता चल गया कि इलीगल अतिक्रमण है और वहां पे लाल लगा के बुलडोजर इस्तेमाल करेंगे।
दो साल से चल रहा है।
ये जो है ना हिपोक्रेसी और ये संवैधानिक काम है, सुप्रीम कोर्ट इसके अगेंस्ट है। बात नंबर तीन, अभी वो लोग जो डंडा झंडा लेकर चले गए थे और काफी दुकानों को जला दिया, अस्पताल को आग लगा दी, शोरूम को जला दिया, काफी दंगा किया, उन लोगों के खिलाफ किसके खिलाफ एफआईआर किया, कितने लोगों को हिरासत में लिया, कि उनको भी
ठीक है,
टोटल एफआईआर कितनी हुई बहराइच में?
बराबर निशाना लगा
एक
टोटल एफआईआर कितनी
के ठाक ठाक मारा जाएगा
एक मिनट,
पूछिए?
पैर पे, उनको पैर पे गोली मारी जाएगी कि नहीं मारी जाएगी?
एक मिनट, एक मिनट, बीच बीच में नहीं,
जरा ये भी सवाल का जवाब दो।
हम्म
शहजाद पूनावाला साहब,
ठीक है,
जवाब देता
आप तो इतने बड़े राष्ट्र प्रवक्ता हो, क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी जिन्होंने
ठीक है, मैं इसका जवाब, ठीक है, ठीक है
मैं मैं जवाब
दुकानें जला दी, मकान जला दिए, अस्पताल को जला दिया, उसके खिलाफ क्या कार्रवाई?
वारिस जी, मैं इसका जवाब ले लूंगी, लेकिन एक बार, एक हम्म,
उनके घरों के ऊपर लाल क्रॉस कब मार्क किया जाएगा, या उनके घरों पर भी लाल मार्क किया जाएगा या नहीं किया जाएगा? खाली सुप्रीम कोर्ट का हर चीज खाली मुसलमानों के लिए बनी, क्या कायदा कानून सिर्फ मुसलमानों के लिए है क्या पूरे देश के हर नागरिक के लिए बना है? हम तो यही बोल रहे हैं कि हर चीज सिर्फ मुसलमानों के अगेंस्ट ही आप लोग कर रहे हैं।
ठीक है वारिस जी, मैं सवाल मैं पूछ भी चुकी हूँ क्यों, क्यों एक, क्यों एक तरफा कार्रवाई, ठीक है,
जब से बीजेपी सरकार सत्ता में आ गई है, गोनिका जी आप तो देखिए ना, मस्जिद से, मदरसे से, हर चीज से, अरे कोई गुनहगार है तो उसको सजा दो, उसको कानूनन जो सजा है सख्त से सख्त सजा दो, हम तो बोल रहे हैं ना, अगर गुनाह किया है सजा दो, लेकिन इस तरह से करके कानून के अगेंस्ट जाके खुद को जज बना देना, खुद ही वकील, खुद ही लॉयर, खुद ही जज, खुद ही कोर्ट बनाना, यह असंवैधानिक है, कानून इसकी इजाजत नहीं देता।
हम्म, ठीक, हाँ, ठीक है,
और हमारी लड़ाई इसी के लिए कि हम संविधान को बचाना था, बचाते हैं, बचाते रहेंगे।
ठीक है वारिस जी, अजीज जी, ठीक है, अजीज खान, अखिलेश यादव क्यों चुप हैं? गिरिराज सिंह पूछ रहे हैं क्यों वो खामोश हैं, उनके तो डीएनए में ही हिंदू विरोध है।
हिंदुओं के लिए क्यों चुप हैं वो?
देखिए गोनिका जी, दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बात।
हम्म।
जी जी मैं आ रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं शहजाद जी को बता दूं कि साहब ये चाहे जितना पसमांदा मुसलमान बोले, और अभी ये कह भी रहे थे मैं पसमांदा मुसलमान हूं, लेकिन बीजेपी इनको राज्यसभा भेजेगी नहीं,
अच्छा, मैं जवाब देता हूं,
इनको भेजेगी नहीं, क्योंकि वो मुसलमानों को खाली इस्तेमाल करती है, मुसलमानों को सिर्फ इस्तेमाल करती है, मुसलमानों से मोहब्बत नहीं
अपने ऐसा समझते हैं सबको क्या
मैं जवाब दूंगा
करती, सिर्फ दिखावापन।
एक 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 मिनट, एक मिनट,
इसका, मेरे ऊपर व्यक्तिगत टिप्पणी है।
तीन तलाक से लेकर के पता नहीं क्या क्या किन मुद्दों पे जाती है, लेकिन सच्चाई है मुसलमानों से उसे प्यार नहीं है।
कितना प्यार है उनको पसमानदा। अरे आपने कितने पसमानदा को भेज दिया है?
अगर प्यार होती तो इनको अब तक बना देती, इनको राज्यसभा भेज देती
एक सेकंड
एक एक मिनट, पूरी बात होने
अगर प्यार होता तो।
आपकी
दीजिए।
प्यार नहीं है, पहली बात।
पसमानदा को राज्यसभा भेज दिया ये तो बता दो।
अब हम मुद्दे पे आते हैं, आपने कुछ सवाल किया, खैर
समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता
बंसल जी बोलने दीजिए, जवाब लेकर बैठा हूं मैं, इनका जवाब दूंगा,
मैं जानना चाह रहा हूं दो तीन,
एक मिनट,
पेजर की तरह फटेंगे।
अरे प्लीज सुनिए ना सर, अरे सुनिए ना सर, अरे
हाँ, आपको
एक सेकंड, एक सेकंड प्लीज,
आप सुनिए सुनिए,
जवाब दूंगा, सुनिए।
बीच बीच में, हाँ।
आ रहा हूं आ रहा हूं आ रहा हूं।
हाँ बोलिए बोलिए।
मैं ये कह रहा था गोनिका जी, अभी आपने एक सवाल खड़ा किया कि साहब वहां दंगाई, और मैं एक बात आपको बता दूं, दंगाइयों का कोई धर्म नहीं होता है।
हम्म
मैं कह रहा हूं समाजवादी पार्टी ने हमेशा मांग किया है कि पहली बात तो दंगा गलत हुआ, दंगा को जो सरकार है वो रोकने में विफल रही, प्रशासन विफल रहा, लेकिन अगर दंगा होता है तो उसकी इंक्वायरी, उनकी उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए,
लेकिन मतलब होता है वो तो एक मजहब से ही होते हैं। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, उनका कोई धर्म नहीं
हम्म
उसके बाकायदे जांच होनी चाहिए, निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। जो जो जिस भी तरीके के दंगे में लिप्त हैं उनको पूरी तरह से उनको सजा मिलना चाहिए और जिसका नुकसान हुआ है उसकी
हम्म ठीक है,
जैसे
भरपाई होनी चाहिए।
अब मेरे पे व्यक्तिगत टिप्पणी है।
आखिर सरकार क्यों नहीं इसका, इसका सर्वे करा करके इस तरीके के नुकसान की भरपाई करने का प्रयास कर रही है, लेकिन वो ये काम नहीं करेगी।
जैसे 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 होम मिनिस्टर ने किया था।
ठीक है,
वो आज भी हिंदू और मुसलमान लाल निशान लगा रहे हैं, पीला निशान लगा रहे हैं, घर गिरा देंगे।
हम्म
साहब ये चुनाव का जो बिगुल बजा है ये चुनावी रणनीति है, मैं आपको बताऊं।
हम्म
और एक बात आप समझिए, चाहे वो हमारा हिंदू भाई हो चाहे मुसलमान भाई हो, वो सब जानता है कि हमें इस मुल्क में मिलकर रहना है।
ठीक है। एक।